हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कंचन शर्मा और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं दूध पेड़ा की रेसिपी, जो खाने में बड़े ही स्वादिष्ट लगते हैं और सबसे बड़ी बात है कि इसे बनाने में हमें सिर्फ दो चीज़ों की ही ज़रूरत होती है। तो जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप झटपट इसे बनाकर खा सकते हैं। आप इस मिठाई को व्रत उपवास में भी बनाकर खा सकते हैं और ये खाने में बड़े ही स्वादिष्ट लगते हैं, एकदम मुंह में जाते ही घुल जाने वाले, बिल्कुल बाजार जैसे ये पेड़ा जो है बनकर तैयार होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है गैस ऑन कर कढ़ाई रखे हैं और इसमें हम डालेंगे डेढ़ लीटर फुल क्रीम मिल्क और इसे हम ऐसे ही चलाते हुए उबाल आने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पर हम जो है गैस का फ्लेम हाई कर देंगे ताकि जल्दी से जो है हमारे मिल्क में ये उबाल आ जाए। तो यहाँ पर देखिए हमारे मिल्क में जो है उबाल आ चुकी है। तो अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम जो है मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे लगातार चलाते हुए इसे गाढ़ा होने तक पका लेंगे। तो यहाँ पर हमें इस रेसिपी में जो सबसे ज़्यादा टाइम लगने वाला है वो जो है मिल्क को गाढ़ा करने में। तो इसे हम ऐसे ही लगातार चलाते हुए गाढ़ा होने तक पकाएंगे। तो यहाँ पर जो ये दूध के साइड साइड में जो मलाई चिपके हैं इसे भी हमें स्क्रेप करते हुए दूध में ही मिक्स करते जाना होगा। इससे दूध का टेस्ट भी बढ़ेगा और ये गाढ़ी भी होती जाएगी धीरे धीरे। तो देखिए इस तरीके से हम इसे मीडियम फ्लेम पे ही लगातार चलाते हुए पकाएंगे। जैसे जैसे दूध गाढ़ी होगी इसमें एक बहुत ही अच्छी सौंधी सौंधी जो है खुशबू आनी शुरू होगी। तो इस तरीके से लगातार चलाते रहें। अगर दूध तले से अगर लगनी शुरू हो जाएगी तो फिर इसका जो है सारा टेस्ट है वो बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लगातार चलाते हुए दूध भी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और ये अपनी क्वांटिटी से काफ़ी कम भी हो गई है। तो यहाँ पर हम इसी स्टेज पे ऐड करेंगे शुगर। तो यहाँ पर मैं ये तीन बड़े चम्मच जो है हमने शुगर लिया है। तो यहाँ पर मीठा आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो मीठा तो आप यहाँ पर चार से पाँच टेबल स्पून ऐड कर सकते हैं, लेकिन तीन टेबल स्पून में परफेक्ट मीठी हो जाती है। तो मेरे लिए परफेक्ट है, इसलिए मैं यहाँ पर तीन टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ। तो इसे हम डाल देंगे और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे हम ऐसे ही चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि जो है दूध गाढ़ी होकर पेन को ना छोड़ने लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं धीरे धीरे जो है हमारा जो ये मिल्क है काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। तो यहाँ पर जो है हम गैस का फ्लेम जो है बंद कर देंगे और मैं इसे दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही चलाते रहूँगी क्योंकि हमारा जो पेन है अभी भी गर्म है, तो इसके हीट से ये जो है और भी थिक हो जाएगी। तो इस तरीके से आपको चलाते रहना है और देख सकते हैं हमारा ये जो मावा है काफ़ी थिक हो गया और पेन को भी छोड़ने लगी है। तो यहाँ पर मैं इसे जो है एक प्लेट में निकाल लूँगी ताकि हमारा जो मावा है जो जल्दी से ठंडा हो जाए। तो इसे हम निकाल लेते हैं और जब ये हल्की सी जब ये ठंडी हो जाएगी, जब ये हाथों से छूने लायक हो जाएगी, तब यहाँ पर हम हाथों में घी अप्लाई करेंगे और इसे हम मसल मसल कर चिकना एक डो के जैसा हमें कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल इसे मसल कर चिकना कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने जो है इसे मसल कर एक चिकना डो के जैसा हमने तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं।
और अब हम इस मिक्स से छोटे-छोटे जो है लोई बना लेंगे। तो हम यहाँ पर इन सभी मिक्स से जो है इक्वल साइज़ के जो है बॉल्स बनाएंगे ताकि हमारे जो पेड़े हैं सभी एक साइज़ के जो है बनकर तैयार हों। तो यहाँ पर मैंने जो है पेड़े में कुछ भी इलायची पाउडर वगैरह नहीं डाला है, क्योंकि मुझे पूरा जो ये पेड़ा दूध के फ्लेवर में ही चाहिए था। दूध की जो ये सौंधी सौंधी खुशबू आती है इससे बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल बाज़ार वाली जैसी ही मुझे पेड़े चाहिए थी। तो अगर आपको यहाँ पर फ्लेवर पसंद हो तो आप इलायची का पाउडर डाल सकते हैं इसमें और उसके बाद आप मिक्स करके पेड़े बना सकते हैं। तो देखिए इसी प्रकार से जो है हम सारे बॉल्स बना लिए हैं। और यहाँ पर हम एक बॉल्स लेकर इसे हाथों से इस तरीके से राउंड शेप देंगे और अंगूठे से इस तरीके से प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से जो है हम सभी पेड़े जो है बनाकर तैयार कर लेंगे, देख सकते हैं। तो इसी प्रकार से जो है हमने सारे पेड़े जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं। और अब मैं इसके ऊपर पिस्ते की कतरन से गार्निश करूंगी। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। बस इसे अच्छा लुक देने के लिए मैं यहाँ पर पिस्ते लगा दे रही हूँ और इसे मैं अब प्लेट में निकाल लेती हूँ इस तरीके से। तो ये आज की हमारी doodh peda जो है बनकर तैयार हो चुकी है और बिल्कुल बाजार जैसी ही सॉफ्ट नरम मुंह में घुल जाने वाले पेड़े बनकर तैयार हुई है। तो आप चाहे तो इस पेड़े को अलग-अलग फ्लेवर में भी बना सकते हैं। आप इसे केसर फ्लेवर में भी बना सकते हैं, इलायची पाउडर या फिर आप इसमें गुलाब जल भी डालकर बना सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, आप इसके अलग-अलग जो है फ्लेवर्स में डालकर बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसी लगी आज की हमारी ये वीडियो कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, इससे मेरी नए वीडियोस की अपलोड की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।